आज की रेसिपी है गर्मा गर्म फुली फुली खस्ता कचौरियों की। एक बार ज़रूर देखिए क्योंकि अलग सी रेसिपी दे रही हूँ, ज़रूर बनाइएगा। इसे बनाने के लिए आपको ना फ्रेंड्स मैदा और आटा लेना है। मैंने आधा आधा मिला कर लिया है। अब इसमें कलौंजी डाल रही हूँ, साथ ही मैं इसमें अजवाइन डालूँगी। अजवाइन को थोड़ा क्रश करके डालिएगा, जिससे फ्लेवर खुशबू निकल कर आएगी। साथ ही इसमें आपको तिल दाना डालना होगा। तिल बहुत अच्छा नटी फ्लेवर आता है, इसलिए मैं डाल रही हूँ, आप भी डालिएगा। अब इसमें आपको नमक डालना है। नमक एक चम्मच भरकर डालें और यहाँ पे एक मसाला डालना है। ये मसाला आपको आगे मिल जाएगा। क्या है ये? बहुत ही अच्छा सा मसाला है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। कचौरियों में ये मसाला डलता है तो ज़्यादा लाजवाब बनता है ये। अभी देखिए आटे को अच्छे से मिला दिया मैंने और अब इसमें हमें घी डालनी है। पहले सूखे जो इंग्रेडिएंट है ना वो डालकर मिला लें, उसके बाद में इसमें मोयम के लिए घी डालें। आप और रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं और डालकर अच्छे से मिला लीजिए। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप मोयम डाला है घी का। अभी देखिए ये पूरा टेक्सचर चेंज हो गया है, लगातार अच्छे से मिला लिया है, घी अच्छे से मिल चुकी है इसमें और इस तरह से ये फॉर्म हो रहा है, बंद सा रहा है। तो इस पॉइंट पे हमें इसमें नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी डालना है थोड़ा थोड़ा कर कर और पानी डालकर सॉफ्ट सा आटा लगा लेना है। यहाँ पे देखें डो हमारा रेडी हो चुका है और अब इस डो को ना हमें देखें ज़्यादा हार्ड और ज़्यादा लूज़ नहीं गूँथना है। आप देख सकते हैं टेक्सचर किस तरह का है और इस तरह से पंच लगाकर गूँथना है। हल्का सा सेमी सॉफ्ट डो रहेगा। अब इस डो को ना हमें साइड पे करना है पाँच मिनट के लिए। तब तक आगे की तैयारी में एक स्पेशल सी चटनी है या डिप कह लें जो इसके साथ में बहुत अच्छी लगती है। आप एक बार ट्राई कर कर देखिएगा, ऐसी डिप या चटनी आपने आज से पहले नहीं खाई होगी, जो कि कचौरी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। इसके लिए दही एक कप लेकर फेंट लिया मैंने। अब इसमें मैं चाट मसाला डाल रही हूँ, साथ ही काला नमक डाला मैंने। इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ ये मसाला जो कि मैंने अभी आपको बताया, आगे मिलेगा, ये भी एक चम्मच डालना है। इसी के साथ हमें इसमें डालना है थोड़ा सा मिर्च पाउडर फ्लेवर के लिए और अब इसमें हमें नमक डालना है। ये सारे जो मसाले हैं ना हमें थोड़ा थोड़ा इसमें डाल देना है और डालकर अच्छे से मिला लेना है। और देखें बहुत अच्छे से ये मिल चुका है और दही में ये मसाले मिल जाने से ना काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो इस पॉइंट पे हमें इसमें डालना है आलू। मैंने यहाँ पे एक आलू लिया है, ग्रेट कर कर डाला है, साथ ही दो तीन हरी मिर्चें बारीक काट कर डाल रही हूँ। और दही में हमें आलू और हरी मिर्च डालकर अच्छे से मिला लेना है फ्रेंड्स। और अब देखें ये मज़ेदार सा हमारा चटनी बन गया है। इसी के साथ इसको टेस्टी और एक्स्ट्रा चटपटा बनाने के लिए मैं एक तड़का भी डालूँगी, जो तड़का बहुत आसान है। थोड़ा सा आपको सरसों का तेल गर्म करना है और इसमें राई दाना डालकर क्रैकल कर लेना है और यहाँ पे ये तड़का इसमें डाल देना है। इतनी ज़्यादा लाजवाब मज़ेदार सी खट्टी खट्टी सी आलू की ये चटनी बन जाती है दही के साथ में, बहुत अच्छी लगती है कचौरी के साथ में। एक बार ज़रूर बनाइएगा। चलिए अब आपको मसाला की रेसिपी देती हूँ, जिसके लिए आपको लाल सूखी मिर्च लेनी है। इसी के साथ इसमें आपको धनिया लेना है, जो कि साबुत धनिया लिया मैंने एक बड़े चम्मच। और अब इसमें हमें साबुत ज़ीरा लेना है, ये भी हमें एक बड़े चम्मच लेना है। तो फ्लेम हाई कर कर पैन गरम कर कर मैंने ये तीनों मसाले इसमें डाल दिए हैं और डालकर मैं इसे लगातार एक से डेढ़ मिनट तक भून लूँगी। हल्का सा सूखा सूखा ही भूनना है, यानी कि ड्राई रोस्ट करना है। और जैसे ही अच्छी सी भीनी भीनी खुशबू आने लगे, कलर इसका चेंज होने लगे, फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। और ये देखिए इसमें हमें ना कसूरी मेथी डाल देनी है एक बड़े चम्मच। फ्लेम ऑफ कर कर डालें, और बहुत अच्छे से इसे मिला लें, फ़ौरन ये क्रिस्पी हो जाएगा। ये जो कसूरी मेथी है ना, उसका क्रश कर पाउडर कर लीजिएगा। अभी यहाँ पे देखें आलू लेना है, आलू को मैश कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन तीन चार आलू लिया है और बड़े साइज़ का आलू था, दो हाफ्स कर कर बॉयल किया है, छिलका हटाकर फोक से ना तोड़ लिया है, जिससे अच्छे से स्मैश हो गया है। तो इसी तरह से गरम गरम आलूओं को आप स्मैश कर लें और बहुत ही अच्छी सी लाजवाब रेसिपी चलिए आगे बनाना सीख लेते हैं। तो इसके लिए हमें ना आलू को थोड़ा फ्लेवरफुल बनाना है तो मैंने नमक डाला है पहले एक बड़े चम्मच और ये जो मसाला है हमारा टेस्टी सा मसाला ये हमें डाल देना है। फिर ये मसाला डालकर अगर आप ये स्टफिंग बनाएँगे ना तो इतनी अलग, इतनी लाजवाब लगेगी कि आप बस खाते रह जाएँगे और हाथ ही नहीं रोक पाएँगे। एक खाकर तो बिल्कुल भी दिल नहीं भरेगा आपका, दो तीन खा ही जाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से ये मसाला मिल गया है तो मैं ना इसको और भी अच्छा टेस्ट देने के लिए इसमें ग्राम फ्लावर ऐड कर रही हूँ जो कि रोस्टेड है। तो भुना हुआ मैंने यहाँ पे डाला है। आप चाहे तो इसकी जगह पे रोस्टेड चिकपी फ्लावर भी ले सकते हैं। ये आपको दो से तीन बड़े चम्मच डालना है, डालकर अच्छे से मिला लेना है। स्टफिंग तैयार हो गई है, चटपटी सी मज़ेदार सी। आगे बढ़ते हैं डो की तरफ। तो डो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा बहुत अच्छे से लग चुका है, सेट हो चुका है और अब इस डो के हमें छोटे छोटे बॉल्स बना लेने हैं। मुझे ना फ्रेंड्स हमेशा कमेंट्स आते हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के कि उनकी जो कचौरियाँ हैं ना, जब वो बनाते हैं तो बाज़ दफ़ा फट जाती है, क्रैक आ जाता है, टूट जाती है ऑयल में जाकर। तो फ्रेंड्स मैं बस यही कहना चाहूँगी और यही टिप्स आप फॉलो करें कि जब भी आप कचौरी बनाने के लिए डो तैयार करें ना, उसको थोड़ा लूज़ रखें, मोयम उसमें अच्छा सा डालें और थोड़ा उसको टाइम दे, पाँच दस मिनट का रेस्ट ज़रूर दीजिएगा, जिससे ना सेट होगा वो और बहुत अच्छे से आपकी कचौरियाँ बनेंगी। और जब आप तेल में डालेंगे तो वो फटेंगी भी नहीं, मैं आगे बताऊंगी कुछ और जो बातें हैं। तो देखिए यहाँ पे ना लोई बन गई है, इसमें कैविटी बना ली है मैंने और अब मैंने आलू का भी एक बॉल बनाकर इसमें स्टफ़ कर दिया है, अच्छे से सील कर दे रही हूँ। देखिए जैसे वीडियो में दिखाया है, जिससे यहाँ पे बराबर सा इसमें लोई पड़ा है और फटेगा भी नहीं है। तो बस इसी तरह से सारे के सारे हमें भरकर तैयार कर लेने हैं और चूनट बनाकर गोल घुमाकर बस अच्छे से दबा दीजिएगा, जिससे ना जो आलू है वो अच्छा सा सील हो जाए। और अब इसको हथेली पे रखकर हल्का हल्का दबाकर फ्लैट बना लें, इस तरह से बेलना नहीं है आपको। और इधर हमें ऑयल गरम करना है। तो कचौरी फ्राई करने के लिए सबसे तेल का जो टेम्परेचर है वो मीडियम हॉट होना चाहिए, सबसे सही तरीका है। और अगर ज़्यादा हॉट है तो फिर आपको धीमा करना पड़ेगा फ्लेम को। और अब इसमें डाल दें और डाल कर बिल्कुल इसे अच्छे से सिकने दीजिए। सबसे पहले पहचान ये है कि जैसे जैसे कचौरियाँ पकने लगती हैं, अपने आप ही सतह पर आकर फूलने लगती हैं। ये देखें, पहले आप नीचे देख रहे होंगे कचौरियों को तले में, और अब ये जैसे जैसे सिक रही है ना, ऊपर उठ चुकी हैं। फ्लेम भी इनको सही मिल रही है। तो अभी मैंने लगातार हाई रखा हुआ है और अब देखें इसकी साइड भी चेंज कर रही हूँ क्योंकि एक साइड पे कलर आ चुका है और अब देख सकते हैं बिल्कुल गुब्बारे जैसे फुले फुले से ये बन रहे हैं। तो इसी तरह से आपके भी बनेंगे फ्रेंड्स, अगर आप इन बातों का ख्याल रखकर ये कचौरी बनाएंगे तो टेस्ट तो अनोखा लाजवाब है ही है, साथ में मज़ेदार खस्ता करारा क्रिस्पी सा बनता है और चटनी तो इसके साथ लाजवाब लगता है। एक बार आप भी जब ये कचौरी बनाएं तो वो चटनी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत स्पेशल, बहुत अलग और ज़बरदस्त ही लगती है। मेरी फेवरेट है चटनी, आप भी ज़रूर बनाएं, आपको भी अच्छी लगेगी और आपकी फेवरेट बन जाएगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी खस्ता करारी फुली फुली गर्मा गर्म कचौरियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना और आप भी हलवाई से भी बेहतरीन घर पे कचौरी बना सकेंगे अपने हाथों से। तो एक बार प्लेट भरकर ये गर्मा गर्म खस्ता कचौरी आप भी अपनों के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, अपने प्यारे के लिए घर में ज़रूर बनाइएगा। इंशाल्लाह सबको उम्मीद है पसंद आएगी। साथ ही ये रायता, ये चटनी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि कचौरी के साथ में आपने हमेशा केचप खाया होगा, इमली की चटनी, खट्टी मीठी चटनी खाई होगी, लेकिन ये जो दही वाला रायता या चटनी है ना, बहुत अच्छी लगती है। एक बार ट्राई कर कर देखिएगा, कुछ अलग है, नया है, स्पेशल है, बहुत अच्छा लगेगा आपको। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल पर नए सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर डाली हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो जाकर देखिएगा, चैनल विजिट कीजिएगा। उम्मीद है आपको कुछ अच्छा नया ज़रूर मिलेगा, जो कि उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। अगर कोई रेसिपी रिक्वेस्ट हो, सजेशन हो तो प्लीज़ बताएं, कमेंट कीजिएगा और अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। फ्रेंड्स अपना प्यार सपोर्ट हमेशा हमारे साथ बनाए रखिएगा। इसी तरह की मैं और भी नई नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपीज़ लेकर आपके लिए आती रहूँगी, तो प्लीज़ अपना दुआओं में याद रखिएगा मुझे भी और अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, और मुझे बहुत सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब चलिए आपको इसका रिजल्ट चेक कराती हूँ। फाइनल ट्रुथ मोमेंट है, जो कि ये है कि हमारी कचौरियाँ कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं, तेल भी नहीं पिया हुआ है, बिल्कुल सूखा सूखा सा कचौरी। अगर ऐसा भी कचौरी आप भी बनाना चाहते हैं तो बस इस रेसिपी को फॉलो कीजिए। बिल्कुल इसी तरह से मज़ेदार चटपटा टेस्टी हलवाई से भी बेहतर घर पर कचौरी आप बना सकेंगे फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी फॉलो करेंगे तो। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छे से आलू भरा हुआ है इसके अंदर, फुला फुला सा है और खस्ता भी है, साथ ही ये चटनी के साथ मज़ेदार लग रहा है। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी प्लीज़ इंजॉय कीजिए और मज़ेदार सी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखिएगा। फिर मिलूंगी मैं next time. Bye, thanks for watching.